नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हिंदी नोली शो में तो दोस्तों S400 से रिकार्डिंग एक न्यूज निकल कर आईए कि उसकी डिलिवरी कब तक होगी यह और यह मैं नहीं कहा रहा हूं यह कहा रही है जो फैडल सर्विस फॉर्मिलेटरी टेक्निकल कोपरेशन जो रश चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं तो दोस्तों जो व्लादिमीर दोरो जो हो है जो ड्यूपीटी हैड है फैडल सर्विस फॉर्मिलेटरी टेक्निकल कोपरेशन उन्होंने कहा है कि भारत से हमने जो एक तरह से सोदा किया थैस फॉरंडर का तो उसमें सोदे में लिखावा था कि जो आप स्टार्टिंग का फर्स्ट पेमेंट दे दोगे जो एडवांस पेमेंट होगा उसके चोविस महीने बाद आपको जो एडवांस सिस्टम है ये ये मिलना शुरू हो जाएगा तो इस हिसाब से तो भारत को 2020 में इसे की शुरूआ इसे मिलना होगा और साथ ही इसकी जो पूरी डिलिवरी होगी है जितने भी पांच के पांच बाकी की सिस्टम होगे इन्हें 2025 तक डिलिवर किया जाएगा दोस्तों यानि आज से करीवन 6 साल बात तक इसकी पांच के पांच हमें सिस्टम मिलेंगे जो बहुत ही जादा टाइम लगता ह हमारा 100 बहुत पॉपुलर है हमारे पास तो बहुत सारी अप्लिकेशन हैं तो हम ऐसे ही डिलिवरी करेंगे अब मेरी वास सुनिए दोस्तों चाइना को ये ओल्डेडी सारे सिस्टम कुछी सालों के अंदर डिलिवर कर चुके हैं तर्की को ओल्डेडी स्टाइं हो चुके दिलिवरी की इस हफते के अंद तक वो भी पूरी हो जाए उनकी पहला सिस्टम आएगा और डिप्लोई भी हो जाएगा बलकि भारत और टरकी ने लगबग सेम टाइम पे सब कुछ किया तो मेरा क्यों हमें लेट मिल रहा है जब हमने पैसे पूरे दे रहे हैं उन्होंने का ऐम यूरो रॉबल में करेंगे उन्होंने का छिएं विरो में पैसे लेंगे तो हमने का ठीक है ठीक हैं म् यूरो में पैसे देंगे आप रूपी यूरॉबल पहले रूपी और काहरे थे कोई बात हम इसमें भी देने को तैयार है इसके बावज़ Hispanic सेbon है हमें लेट system क्यों होगा क्योंकि वो तो से भी एडवांस होगा इतना जो six generation fighter jet जो कुछ countries है वो भी इस पर बहुत आगे बढ़ चुकी होंगी तो फिर हम उसके जिए एक तरीके से एक बायर जैसे की iPhone है आपका एक साल में पुराना कर देता है इसलिए जब भारत को पुरी delivery आ जाएगी तो इतना तो ये पुराना हो जाएगा मुझे लगता है करीबन 2022 तक ये 2021 ये सब कुछ हमें मिल जाना चाहिए तक हमसे कम दो सिस्टम पर येर भी मिलते तो भी ठीक था लेकिन ये तो करीबन एक सिस्टम पर येर उससे भी ज़्यादा बैठता है यानि बीच में एक दो साल का गैप और लगेगा और आपको बता दूं कि ऐसे जो बड़े सोधे होते तो उनमें देरी भी होती है जैसे सुखोई का उसमें भी दो तीन साल की देरी होई थी तो आप यह मसोचे कि नोंने कहते हैं दोजार चुपिस पच्चिस तक कर देंगे इसमें और देरी हो सकती है जिसकि मैंने आपको आर्टिकल दिखाया था यह उनका ही बयान है और यह कोई रश्यन आर्मी में कोई छोटे मोटे आदमी नहीं है यह डूपिटी है जो फैडल सर्विस है रश्या की उसके मिलिटरी टेकनिकल कोपरेशन के डूपिटी है तो इनका बयान माईने रखता है हाला कि अब देखना होगा कि अगले 2020 के अंत है बारत को थोड़ असा अगर partially और जादा प्रसकते थे कि वैसे भी यह बहुत महेंगा system में थोड़ असा अउर करते तो कोई problem नहीं थी और क्यूंकि हमें emergency deployment कम से कम 2 batteries अभी हम पाकिस्तान के border पर तेनात कर सकते थे इससे क्योंकि हमारे हाला मतलब की हर 34 महीने खराब हो ज चाहिए थे और जिस हिसाब से निउस निगल का यह तो बहुत लेट हो जाएगा दोजार पच्छिस तक तो बहुत जादा लेट हो जाए कमसेकम 222 ते इस 22 के अंद टक सारी हो जाने चाहिए थे सिस्टम जैसे मैं कहा रहा हूँ कि Kम से न buyer समय कियो कोई अपनी मरमानी क्यों की हम तो डोलर नहीं करेंगे एस्क कुछ नहीं किया बहरत ने और ँंगया है को प्रतीभंद्व के बावजूद उसे डॉलर उसे दे रहे हैं क्योंकि कोई कोई कारी के साथ व्यापर करने फिल्दा त्यार नहीं है तो वो conjंवेस इक्विमेंट बेच कर ये फिर ओयल गैस बेच कर ये अपना काम चला रहा है कोई ऐसा बड़ा डोमेसिक प्रोड़क की उसका नहीं है इस बात को ध्यान में रखकर उसे अपने कस्टमर की थोड़ी इज़त करनी से ही है लेकिन चलिए दोस्तों दे रहा है दरूसता है 2020 तक भ मिल जाए सही समय पर इससे कि आप कोई डिटेल ना मिस्स कर सकें तो फिलाल अगर आप आपका क्या कमेंट है इसके बारे में आप कमेंट करने के ज़रूर बताएगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू वर्यमाच